का पंखा तो स्पीड अच्छी दे रहा है, उसकी काफ़ी अच्छी स्पीड है और बहुत अच्छी तरह से वो चल भी रहा है, बिल्कुल फास्ट है। परंतु प्रॉब्लम क्या है दोस्तों कि जो आप फेस कर रहे हो वो ये है कि वो हवा नहीं दे रहा है, वो बहुत कम हवा दे रहा है या तो बिल्कुल भी हवा नहीं दे रहा है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए मैं पूरा सोल्यूशन लेके आया हूं इस वीडियो में। वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, आप पूरा देखेंगे तो अपने घर में ही खुद ही बिना किसी मिस्त्री के आप उसे घर पर ही रिपेयर कर सकते हो और बिना सीलिंग फैन को खोले बिना ही उसे उतारे आप उसकी हवा किस तरह से बढ़ा सकते हो। कुछ ऐसी जानकारी दूंगा आपको जो कि यूट्यूब पर आज तक किसी ने नहीं दी है। तो वीडियो को पूरा देखें दोस्तों और करते हैं वीडियो को शुरू।
देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर एक एंगल दिखाई दे रहा होगा इस पंखे का, जो कि इस पंखुड़ी में एक एंगल दिया गया है। मैं आपको यहाँ से भी दिखाने की कोशिश करूँगा कि इस तरह का एंगल इसमें यहाँ पर दिया जाता है, जो कि पंखुड़ियों में एक कर्व के रूप में होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये एंगल यदि आपका सीधा होगा, बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा, तो भी आपका पंखा हवा नहीं देगा। इसका नंबर दो कारण एक और भी हो सकता है दोस्तों कि आपका यहाँ से भी ये कई बार बैंड हो जाता है, ये पंखुड़ियाँ कभी नीचे होती है कभी ऊपर होती है, तो उसके कारण भी हमारा पंखा हवा ठीक से नहीं दे पाता। तो आपने इस एंगल को देखना है अच्छे तरीके से और इसकी अच्छे से सफाई भी करके रखनी है। ठीक है दोस्तों, तो ये एंगल बिल्कुल ये देखिए टेढ़ा है, यहाँ से इधर इतना उठा हुआ है, यहाँ से ये टेढ़ा है। मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर ये टेढ़ा है। तो दोस्तों यदि आपका ये पंखे की पंखुड़ियाँ बिल्कुल बैलेंस नहीं होगी और ये एंगल नहीं बना होगा, यहाँ से देखिए कितना एंगल है, यदि ये सीधा होगा ऊपर को तो क्या है दोस्तों कि आपकी हवा ये नहीं देगा और ना ही ये हवा दे पाएगा, क्योंकि ये हवा को नहीं काट पाएगा, जिसके कारण कि आपका पंखा बिल्कुल भी हवा नहीं दे पाएगा। तो दोस्तों ये सीलिंग फ़ैन है उषा कंपनी का और ये लगा हुआ है। तो दोस्तों इसका इसी तरह से आप उपयोग कर सकते हैं। और नंबर दो बात, आपका यहाँ से ये लूज रह जाए पॉइंट आपके, या आपकी ये पंखुड़ियाँ हैं ये उल्टी तरफ से लग जाएं, मीन्स ये इधरली साइड उल्टी तरफ लग जाएं, तो भी ये दोस्तों आपका हवा नहीं देगा, हवा ऊपर की ओर देगा। आपने नया पंखा लगाया और आपको ये हवा नहीं दे रहा, तो उसका यही कारण हो सकता है दोस्तों कि आपने ये पंखुड़ियाँ जो है उल्टे को लगाई है। मीन्स आपने रिवर्ट का ध्यान रखना है। आपको मैं रिवर्ट दिखाता हूँ, जो गोल ये हिस्सा होता है रिवर्ट का, ये नीचे को रहता है और ये ब्लेड और ये चीज़ ऊपर वाली जहाँ पर ये जॉइंट है ये ऊपर रहता है और ये नीचे रहता है। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। और जो खुरदरी होती है ये ऊपरली साइड ही रहती है। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो समझ आ गया होगा।
आपको दोस्तों ये पूरा का पूरा वीडियो समझ आ गया होगा कि आपने किस तरह से इसे रिपेयर करना है और किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को घर पर ही सॉल्यूशन इसका निकाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को जरूर जरूर दोस्तों सब्सक्राइब करना।